हेलो ममी पापा इन बच्चों कैसे हैं आप आज मैं मूंग दाल बनाने जा रही हो अक्को के लिए आप्टर सिक्स मेंस आप दाल का पानी दीजिए खाली पानी नहीं देना है थोड़ा सा लिक्विट फॉर्म में होता है बहुत जाधा घाड़ा भी नहीं देना है मूंग दाल के बहुत फायदे हैं पहले हम इनके फायदे जान लेते हैं मूंग दाल से शीशू को बिल्कुल ऐलर्जी नहीं होती है इस बात का बहुत ध्यान रखे कि आप उजे खाने में क्यों क्या दे रहे हैं मूंग दाल आसानी से पज़ जाती है इसमें जिंक, मैंगनेज और आईरेन जैसे कई पुशक तत्व होते हैं जो शीशू के विकास और उसकी इम्म्यूनिटी को बढ़ाने में मदद करते हैं मैंने यहां आधा काटोरी मूंग डाल ली है और इसे हमें कम से कम 15 मिनट भिगो के रखना है जनरली हम दाल मूंग की डाल नहीं भिगोते हैं पर यह आप बेबी के लिए बना रहे हैं तो प्लीज इसे भिगो लीजिए पंदा मिनट के लिए 15 मिनट हो चुके हैं अब हम दाल बनाएंगे मैंने आधा काटोरी डाल में एक गलास पानी डाला है बहुत ही जड़ा सी हल्दी और थोड़ा सा नमक इसे अच्छे से मिलाएंगे और तीन से चार ती हम इस दाल को लगवाएंगे चार स्रीटी हमारी दाल में आ चुकी है हमारी दाल बनकर एकदम तयार है आप भी अपने बेबी की डाइट में म्यूंग दाल को जरूर शामिल करें अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल आप